Hello guys, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। अगर मैं आपसे एक सवाल करूं कि आज से 3 साल पहले अप्रॉक्सीमेटली Noida extension में फ्लैट किस प्राइस पे मिलते थे, तो जो इस एरिया को जानते हैं या जो इस एरिया में उन्होंने विजिट किया है तो वो बोलेंगे कि 4500 रुपये 5000 स्क्वायर फीट रुपये पर स्क्वायर फीट में एवरेज कॉस्ट में मिल जाता था। और दूसरा सवाल अगर मैं पूछूं आज की डेट में Noida extension में फ्लैट किस रेट में मिल रहे हैं या क्या प्राइस पे मिल रहे हैं, तो it would be around 6000 rupees, 6500 rupees, 7000 rupees per square feet. ये एक एवरेज कॉस्ट है। तो एक मेजर सवाल आता है कि जिस रफ्तार से Noida extension में फ्लैट के प्राइसेस बढ़ रहे हैं लास्ट 3 इयर्स में, क्या उसी स्पीड में या उससे ज़्यादा स्पीड में रेंटल वैल्यू भी बढ़ रही है? मतलब घर के किराए भी क्या उसी स्पीड में बढ़ रहे हैं? तो इस सवाल का जवाब हम ढूंढेंगे आज के वीडियो में। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए सो that आपको ये पता चलेगा कि Noida extension में किरायों में क्या बढ़ोतरी हुई है या किस स्पीड से रेंटल वैल्यू बढ़ रही है। तो इस क्वेश्चन का आंसर अगर मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से दूं तो आज से 3 साल पहले जब मेरे कुछ फ्रेंड्स Noida extension में घर ढूंढ रहे थे रेंटल के लिए, तो वहाँ उनको 2 bhk अगर रॉ फ्लैट की बात करूँ तो 7,000-7,500 रुपये में, और जो फर्निश्ड है या सेमी फर्निश्ड फ्लैट है वो 9,000 9,500 रुपये में मिल जाता था और वो बहुत आसानी से अवेलेबिलिटी होती थी। आपको अच्छी सोसाइटी का ये मैं कॉस्ट बता रहा हूँ आपको, मैं एक बिलो एवरेज सोसाइटी की कॉस्ट नहीं बता रहा हूँ। एक अच्छी सोसाइटी जिसको हम टॉप ए क्लास या बी क्लास की सोसाइटी बोलते हैं, उस सोसाइटी में 7,000-7,500 रुपये से लेकर 9,000 9,500 रुपये में एक अच्छा 2 bhk मिल जाता था रेंट के लिए। बट आज स्थिति बदली हुई है। आज एक तो अवेलेबिलिटी नहीं है, बहुत मुश्किल से मिलता है 2 bhk, तो थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल है मिलना बनस्पत की 3 bhk के। और अगर किसी अच्छी सोसाइटी में कोई 2 bhk flat मिल भी रहा है तो it cost around 14,000-15,000 rupees per month. ये प्राइस इजीली मिल रहा है आज की डेट में किराए का। तो ये डिफरेंस आया है पिछले 3 साल में। ऑलमोस्ट जो रेजिडेंशियल में रेंटल वैल्यू है वो 35 से 40% बढ़ गई है Noida extension में। और उसके साथ साथ मुश्किल ये है कि अवेलेबिलिटी कम है, मतलब बहुत अच्छी सोसाइटीज में बहुत ईजिली आपको किराए पे फ्लैट नहीं मिलता है। तो ये तो एक बेसिक एग्जाम्पल है, एक बेसिक एवरेज मैं आपको बता रहा हूँ। अगर हम सोसाइटी टू सोसाइटी वेरी करें, डिफरेंट सोसाइटीज में क्या रेंटल है, अगर मैं उस पर एक नज़र डालूं तो अगर मैं बात करूं टॉप कैटेगरी की सोसाइटी की, अगर Noida extension में बात करूं तो मेरे हिसाब से रेंटल के लिए अभी जो टॉप सोसाइटी है वो बेसिकली Gaur Saundraym है। उसकी मेंटेनेंस और जो प्राइसिंग है वो अभी जो रीसेल वैल्यू चल रही है 9 से 10 हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट में वो उस सोसाइटी में फ्लैट बिक रहा है मार्केट में। तो अगर मैं उसके रेंटल की बात करूं तो रेंटल में बेसिकली अगर मैं 3 bhk की बात करता हूँ बड़े साइज के 1900 स्क्वायर फीट 2000 स्क्वायर फीट की, तो वो ऑलमोस्ट 30,000 रुपये पर मंथ का रेंटल वहाँ पे आ रहा है, 30,000 रुपये per month plus maintenance charges. अगर मैं छोटे 3 bhk की बात करूँ, मतलब 1500-1600 स्क्वायर फीट की, वो अप्रॉक्सीमेटली 27-28 रुपये पर मंथ उसका rent है आज की डेट में। तो ये तो हो गई एक सोसाइटी की बात, क्योंकि वो थोड़ा सा सोसाइटी महंगी है और थोड़ा सा बेटर मेंटेन्ड है। बट अगर मैं बाकी की सोसाइटीज़ की बात करूं तो टॉप कैटेगरी की जो सोसाइटीज़ हैं, कुछ डेवलपर्स अगर मैं बात करूं जैसे एस सिटी हो गया, एस डेवलपर हो गया, एस के अलग अलग प्रोजेक्ट्स हैं, उसके अलावा क्लियो काउंटी हो गया, उसके अलावा अरिहंत के कुछ प्रोजेक्ट्स हैं। अगर मैं इनकी बात करूं तो बिगर साइज 3 bhk इसमें ऑलमोस्ट 25 से 30 हज़ार रुपये पर 25 से 30 हज़ार रुपये का रेंटल यहाँ पे है। इसमें अगर मैं निराला को भी जोड़ दूं, क्योंकि Nirala estat जो फेज 1 बना हुआ है वो भी एक अच्छी सोसाइटी है, तो इन टॉप कैटेगरीज की सोसाइटीज़ की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे 3 bhk बड़ा साइज आपको 25 से 28 हज़ार रुपये के किराया वहाँ पे उस पर मिलता है। इसके अलावा अगर मैं छोटे 3 bhk की बात करूं तो अप्रॉक्सीमेटली 19-20 हज़ार रुपये का किराया उन सोसाइटीज़ में हो चुका है जो है टॉप ए कैटेगरीज की सोसाइटीज़ हैं। अगर मैं 2 bhk की बात करूं इन सोसाइटीज़ में तो वो अप्रॉक्सीमेटली 15 से 16 हज़ार रुपये से शुरू होती हैं, अलग अलग साइजेस के 2 bhk की मैं बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर मैं बी कैटेगरी की सोसाइटीज़ की बात करूं जो कि एवरेज सोसाइटीज़ हैं, it's not above average, अगर एक नॉर्मल सोसाइटीज़ है जिसमें कि ठीक ठाक मेंटेनेंस है, एक अच्छी कंस्ट्रक्शन ठीक कंडीशन में है, तो उस कंडीशन में भी 3 bhk आपको 16 से 17 हज़ार रुपये में मिलता है। और 2 bhk की बात करूं तो 13 से 14 हज़ार रुपये का 2 bhk आपको इनफैक्ट 15-16 हज़ार रुपये का भी 2 bhk उसमें मिलता है। और अगर मैं बिलो एवरेज सोसाइटीज़ की बात करूं, कई सोसाइटीज़ ऐसी जिसमें मेंटेनेंस अच्छी नहीं है, जिसमें कि कंस्ट्रक्शन क्वालिटी भी थोड़ा सा बेटर मतलब बहुत अच्छी नहीं है, और कई सोसाइटीज़ ऐसे हैं जिसमें कि कंस्ट्रक्शन भी चल रही है, उसके साथ साथ जो टावर हैंड ओवर हो चुके हैं, उन सारी सोसाइटीज़ की अगर मैं बात करूँ जिसको मैं सी कैटेगरी की सोसाइटीज़ बोलता हूँ, उसमें भी अगर मैं 2 bhk की बात करूँ तो 2 bhk आपको 13-14 हज़ार रुपये से नीचे नहीं मिलता है। इन सोसाइटीज़ में 3 bhk भले ही थोड़ा सा रेंटल कम है, 14-15 हज़ार रुपये में आपको 3 bhk मिल जाता है, लेकिन 2 bhk उन सोसाइटीज़ में भी 12-13 हज़ार रुपये, 14 हज़ार रुपये तक का रेंटल पर मंथ मिल रहा है। तो ये है रेंटल का एक बेसिकली एक्सटेंशन में हाल। तो अगर मैं बात करूं कि क्या रीज़न है कि किराए इतने बढ़ क्यों रहे हैं, तो देखो सबसे बड़ा रीज़न तो डिमांड सप्लाई होता है। जहाँ पे डिमांड बढ़ती है, सप्लाई थोड़ा कम होती है, तो रेंटल वैल्यू या किसी भी कीमत, किसी भी चीज़ में कीमत है उस टाइम पे बढ़ने लगती है। अब डिमांड एंड सप्लाई में चेंज क्यों आया, उसका अगर सबसे बड़ा रीजन जो मुझे अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से लगता है, जब इनिशियली 2017-18 में Noida extension में सोसाइटीज़ हैंडओवर होना शुरू हुई थी या कुछ कुछ हो चुकी थी और बाकी की सोसाइटीज़ हो रही थी, तो उस टाइम पे क्या था कि ऑक्यूपेंसी कम थी। ऑक्यूपेंसी कम होने का सबसे बड़ा रीजन था, एक तो लोग धीरे धीरे आ रहे थे, आए नहीं थे, और दूसरा सबसे बड़ा रीजन था कि अर्लियर स्टेज में जो भी घर खरीदते थे ज़्यादातर उसमें इन्वेस्टर थे, मतलब 25-30% इन्वेस्टर थे, बाकी के 40-50% सेल्फ यूज के लिए लेते थे, या सेल्फ यूज में भी इस तरह के लोग थे जिन्होंने कि सेकंड होम की तरह इन्वेस्टमेंट करी थी कि रहते वो कहीं और है, एक इन्वेस्टमेंट के तौर पे एक्सटेंशन में फ्लैट बुक कराया हुआ था। तो उस टाइम पे क्या था, क्योंकि एंड यूजर कम था, एंड यूजर का परसेंटेज कम था, जो घरों की ऑक्यूपेंसी है वो उस टाइम पे कम थी, क्योंकि अल्टीमेटली जो घर ऑक्यूपाई करता है वो एंड यूजर ही करता है, जो खुद के रहने के लिए घर खरीद रहा है। उसके बाद टेनेंट्स आते हैं या रेंट वाले आते हैं। तो क्योंकि ऑक्यूपेंसी कम थी तो अवेलेबिलिटी घरों की ज़्यादा थी। हर सोसाइटीज़ में ऑलमोस्ट 20 से 25% घर खाली थे, तो वहाँ पे रेंटल कम था, तो बहुत आसानी से बहुत अच्छी सोसाइटीज़ में कम प्राइसेस में किराया मिल जाता था। लेकिन सेकंड फेज में जैसे ही यहाँ पे अभी पिछले 2-3 सालों में जो सेकेंडरी मार्केट ओपन हुई है, यानी रीसेल की मार्केट खुली है, तो जो घर आज की डेट में घर खरीद रहे हैं या जो फर्स्ट टाइम बायर भी हैं, जो फ्रेश प्रॉपर्टी भी खरीद रहे हैं, वो ज़्यादातर एंड यूजर हैं जो कि अपने रहने के लिए घर खरीद रहे हैं। तो उससे फ़र्क क्या आया है कि जो ऑक्यूपेंसी है वो ऑटोमेटिकली बढ़ गई है, क्योंकि आप अपने खरीदने के लिए घर खरीद रहे हैं, रहने के लिए घर खरीद रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली आपको जब हैंडओवर होगा तो आप शिफ्ट हो जाएंगे उसमें। तो इस तरह के बायर बढ़े हैं पिछले 2-3 सालों में, जिससे कि घरों में ऑक्यूपेंसी, जो सोसाइटीज है उसमें ऑक्यूपेंसी बढ़ गई है। तो जो रेंट में घर ढूंढ रहे हैं उन्हें थोड़ा मुश्किल भी हो रही है घर मिलने में, अच्छी सोसाइटीज़ में घर मिलने में, और जो मिल भी रहे हैं तो उसके ऑटोमेटिकली रेंटल बढ़ गया है। तो ये एक रीज़न है ऑक्यूपेंसी क्योंकि ज़्यादा है। दूसरा एक जो बड़ा रीज़न मुझे लगता है जो कि पोस्ट कोविड शुरू हुआ है, क्योंकि आपको भी पता है कोविड के दौरान काफ़ी लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे, सबकी जितने भी ऑलमोस्ट IT companies के लोग थे या बाकी अदर कंपनीज में जॉब कर रहे थे, तो वो ज़्यादातर लोगों का वर्क फ्रॉम होम था, कई लोगों की जॉब्स चली गई थी, तो ये बहुत सारा एक जो पॉपुलेशन थी वो अपने होम टाउन में जाके रहने लगी। तो होम टाउन में जाके रहने लगी तो घर खाली हो गए। अब हुआ क्या कि उस दौरान तो किराए कम थे क्योंकि लोग फ्लैट्स खाली कर रहे थे, तो फ्लैट अवेलेबल थे, तो रेंट कम होने लगा। लेकिन जैसे ही, क्योंकि ज़िंदगी भर तो लॉकडाउन रहना नहीं था, 2-3 महीने, 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने या साल भर में जब स्थिति सुधरी तो वो लोग जो घर गए थे सडनली वापस आने लगे। अब वो जब वापस आने लगे तो एकदम से जो डिमांड बढ़ी और उस टाइम पे असली खेल शुरू हुआ रेंट बढ़ने का, क्योंकि जिस टाइम वो घर यहाँ से छोड़ के गए थे और जब वो वापस आए उस दौरान रेंट में काफ़ी डिफरेंस आ गया था, क्योंकि सडनली डिमांड बढ़ गई थी। अब उस टाइम जब वो लोग आए, डिमांड बढ़ी, तो एक जितने भी ओनर्स थे उन्होंने किराया ज़्यादा मांगना शुरू कर दिया, और एक बार ज़्यादा किराया मांगना शुरू कर दिया तो एक स्टैंडर्ड प्राइस बढ़ गया। तो तब से वो प्राइस गिरा नहीं है, वो प्राइस इनफैक्ट बढ़ता जा रहा है। तो ये एक सेकंड सबसे बड़ा रीज़न था रेंट एकदम से बढ़ने। उसके अलावा जो डेवलपमेंट ऑब्वियसली 3 साल में जो डेवलपमेंट है वो भी काफ़ी हो चुकी है। 3 साल पहले की एक्सटेंशन और आज की एक्सटेंशन में बहुत अंतर है, बहुत सारी चीज़ें डेवलप हो गई हैं, तो वो एक ओवरऑल जो रेंटल बढ़ता है वो भी उस डेवलपमेंट भी उसका एक बड़ा रीज़न है। तो ये सारे रीजंस मुझे लगते हैं Noida extension में रेंट बढ़ने के हैं। तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं? आप क्या सोचते हैं, क्या जितना रेंटल है वो जायज़ है, क्या ये कम होगा या और बढ़ेगा? इस पे अपनी राय जरूर कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस तरह के यूजफुल वीडियोस मैं लाता रहता हूँ अपने चैनल पे। तो अगर अभी तक मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, सो that इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रही। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.